Hindi Sahitya संपूर्ण घटना चक्र quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, आपको मेरा चैनल पसंद आए तो इसे शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे अगले वीडियोस के नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, आज हम करेंगे घटना चक्र का पार्ट एक सौ चौवन यानी 154। तो देखते हैं अपना अगला अलंकार, ठीक है। तो ध्यान दें दोस्तों, हमारा अगला अलंकार है दोस्तों काव्यलिंग अलंकार। काव्यलिंग अलंकार, ठीक है। तो जहां पर किसी युक्ति से, जहां पर किसी युक्ति से समर्थन का कारण बताया जाए वहां पर काव्यलिंग अलंकार होता है, ठीक है। समर्थन का कारण बताया जाए तो वहां पर क्या होता है? काव्यलिंग अलंकार होता है, ठीक है। समर्थन का कारण, ध्यान रखें ये शब्द, तो कारण बताते हैं वहां पर काव्यलिंग अलंकार होता है समर्थन का, ठीक है। देखते हैं प्रश्न, गौर करेंगे दोस्तों, ध्यान दें। प्रश्न है, किसी युक्ति को, किसी युक्ति से समर्थित की गई बात में कौन सा अलंकार होता है? यानी किसी युक्ति से जब हम कोई बात सम, का, जब हम किसी बात का समर्थन करते हैं तो वहां पर कौन सा अलंकार होता है? तो ऑप्शन डी काव्यलिंग अलंकार, ठीक है, काव्यलिंग अलंकार होता है। Tgt परीक्षा 2003 में पूछा गया प्रश्न है ये। क्या है? किसी युक्ति से समर्थित, समर्थित की गई बात में कौन सा अलंकार होता है? तो दोस्तों काव्यलिंग अलंकार, ठीक है, ध्यान रखें काव्यलिंग अलंकार। देखते हैं प्रश्न की व्याख्या, गौर करेंगे व्याख्या पर, ध्यान दें। जहां किसी युक्ति से, जहां किसी युक्ति से समर्थन का कारण बताया जाए वहां काव्यलिंग अलंकार होता है, ठीक है। तो समर्थन यानी सपोर्ट, जब कोई पंक्ति करती है किसी युक्ति को तो उसका कारण बताया जाता है, ठीक, ये बात ध्यान रखें। यहाँ पर एक उदाहरण है, देखें। कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय, वा खाए बोराए नर या पाए बोराए, ठीक है। बोरा जाना यानी कि बौखला जाना, ठीक। तो कनक कनक, कनक कनक, पहली बात तो ये उदाहरण यमक अलंकार का भी है क्योंकि कनक शब्द दो बार आया है, दोनों के अर्थ अलग-अलग हैं, पहली बात। लेकिन हम यहाँ पर अभी किसके बारे में पढ़ रहे हैं? काव्यलिंग अलंकार के बारे में पढ़ रहे हैं। तो अभी आप सिर्फ काव्यलिंग अलंकार की बात पर ध्यान दें। क्या है? कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय, वा खाए बोराए नर या पाए बोराए, ठीक। तो यानी क्या क्या, क्या अर्थ है इसका? धतूरा खाने से, एक कनक का अर्थ है दोस्तों धतूरा और एक कनक का अर्थ है सोना यानी स्वर्ण, ठीक। तो धतूरा खाने से नशा होता है। क्या होता है? जब कोई धतूरा खाता है तो उससे नशा होता है। धतूरा जानते होंगे, ज, एक जंगली, एक प्रकार का जंगली पौधा है, ठीक है, गोल गोल सा होता है और कांटे से लगे होते हैं इस, इसके ऊपर, ठीक है। तो <clears throat> धतूरा खाने से नशा होता है पर स्वर्ण पाने से, लेकिन अगर व्यक्ति को सोना दे दिया जाए, ठीक है, सोना मीन्स स्लिप वाला सोना नहीं, सोना मीन्स धातु, ठीक है, तो सोना पाने के बाद भी व्यक्ति कैसा हो जाता है, नशे से पूर्ण हो जाता है, नशा भर जाता है। सोना देखकर दिमाग खराब हो जाता है ना कई लोगों का, ठीक है। तो यानी कि दिमाग खराब का कहने का मतलब ये नहीं, मतलब कुछ लालची लोग होते हैं, उनकी मतलब ज़्यादा देख करके मतलब चीज़ें या ज़्यादा सोना देखिए तो लालच बढ़ जाता है, कहने का अर्थ ये है। तो नशा होना से यही अभिप्राय है। तो जैसे धतूरा खाने से नशा होता है पर सोना पाने से भी नशा होता है, ठीक है। यहाँ इसी बात का समर्थन किया गया है कि स्वर्ण में धतूरे से ज़्यादा, जो सोना होता है ना, उसमें धतूरे से ज़्यादा नशा होता है, ठीक है, सोने में धतूरे से ज़्यादा नशा होता है। तो इस प्रकार दोहे के उत्तरार्ध में, दोहे के उत्तरार्ध में यानी कि जो उत्तरार्ध मीन्स बाद का, ठीक है, तो पूर्वार्ध भाग ये ऊपर वाली पंक्ति, उत्तरार्ध मीन्स नीचे वाली दोहे की पंक्ति, इसमें कथन की पुष्टि कर दी गई है, ठीक है, कि धतूरा हो या सोना हो, दोनों को ही पाने के बाद कैसा हो जाता है इंसान, नशे में चूर हो जाता है, बोर आ जाता है, ठीक। तो यानी कि एक पंक्ति, एक पंक्ति में से समर्थन का कारण बताया जा रहा है दूसरी पंक्ति में, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अगला अलंकार है दोस्तों, ध्यान दें, प्रतीप अलंकार। क्या है? प्रतीप अलंकार, ठीक है। तो प्रतीप अलंकार कहाँ होता है? जहां पर उपमेय, ठीक है, जहां पर उपमान को क्या बना देते हैं, उपमेय बना देते हैं। यानी मैंने आपको पिछली वीडियोस में बताया था उपमेय और उपमान क्या होते हैं, उपमेय और उपमान, ठीक है, ये शब्द ध्यान रखने हैं। उपमेय वो होता है जिसकी तुलना की जाती है, जिसकी शब्द याद रखें, और उपमान वो होता है जिससे तुलना की जाती है, जिससे तुलना की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है कि ज़्यादातर हम क्या करते हैं, उपमेय की तुलना करते हैं उपमान से, लेकिन प्रतीप अलंकार में क्या होता है कि जो उपमान होता है, जो उपमान होता है, सॉरी हाँ, जो उपमान होता है उसी को हम क्या बना देते हैं, उपमेय बना देते हैं। क्या बना देते हैं? उपमेय बना देते हैं। यानी कि उपमान, फिर क्या होता है कि जो जिससे तुलना की जाती थी अब उससे तुलना ना कर कर इसकी खुद की तुलना की जाती है, ठीक है। यानी कि उपमेय को उपमान बना दिया जाता है, ठीक है, एक्सचेंज यानी उल्टा कर देते हैं। जो अभी तक फॉर्मूला चल रहा था अलंकारों का, अब वो क्या हो गया, रेसिप्रोकल हो गया, यानी कि व्युत्क्रम में बदल गया, पलट गया, ठीक। अब उपमेय क्या बन गया, अब उपमान, सॉरी उपमान क्या बन गया? उपमेय। ठीक है, तो ये प्रतीप अलंकार होता है जिसमें उपमान क्या बन जाता है? उपमेय बन जाता है। ठीक है, ये बातें ध्यान रखेंगे। देखते हैं अगला प्रश्न, गौर करेंगे दोस्तों प्रश्न पर। क्या है? उतरी नहाए, उतरी नहाए जमुन जल जो शरीर समश्याम, उतरी नहाए जमुन जल जो शरीर समश्याम, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो पंक्ति में अलंकार पूछा जा रहा है। ऑप्शन बी प्रतीप अलंकार है। कौन सा? प्रतीप अलंकार। क्या है पंक्ति? उतरी नहाए जमुन जल जो शरीर समश्याम। ठीक है, देखते हैं प्रस्तुत प्रश्न की व्याख्या, गौर करेंगे दोस्तों, ध्यान देंगे दोस्तों व्याख्या पर। जहां प्रसिद्ध उपमान को, जहां प्रसिद्ध उपमान, उपमान क्या होता है मैंने अभी बताया था, जिससे तुलना की जाए, जिससे तुलना की जाए, और उपमेय क्या होता है? जिसकी तुलना की जाए। ठीक है, तो लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है कि उपमान क्या बन गया? उपमान को उपमेय बना दिया गया। ठीक है, तो जब उपमान को उपमेय बना दिया जाए तो वहां पर प्रतीप अलंकार होता है। प्रतीप का अर्थ होता है दोस्तों उल्टा, यानी कि विपरीत। प्रतीप का अर्थ होता है उल्टा। उपमान को उपमेय बना देना, उपमान को उपमेय बना देना क्रम का उल्टा उलट देना हुआ। क्या हुआ? क्रम को जो अभी तक चल रहा था उसको उलट देना हुआ, यानी पलट दिया। ठीक, इसलिए जब प्रसिद्ध उपमान को, प्रसिद्ध उपमान को उपमेय बना दिए देते हैं तब प्रतीप अलंकार होता है। कौन सा? प्रतीप अलंकार। ठीक है, आगे देखें दोस्तों व्याख्या। यह उपमा अलंकार का उल्टा होता है। उपमा अलंकार का उल्टा यानी कि अपोजिट। कैसे? अब उपमा अलंकार क्या होता है? उपमा अलंकार में हम उपमेय की तुलना करते हैं, किससे? उपमान से। ठीक है, यानी कि तुलना करते हुए दोनों में समानता बताते हैं उपमेय अलंकार में। ठीक, लेकिन यहाँ पर जो प्रतीप अलंकार है वह बिल्कुल उल्टा होता है, किसका? उपमा अलंकार का। ठीक, प्रस्तुत पंक्ति में ध्यान से सुने, जमुना जल, जमुना जल जो श्यामता का प्रसिद्ध उपमान है, किसका? श्यामता का प्रसिद्ध उपमान है। कौन? जमुना जल, यानी कि यमुना का जल, यमुना का पानी। ठीक है, इसको उपमेय क्या माना गया है? उपमेय माना गया है। और श्याम शरीर को, श्याम शरीर को उपमान बना दिया गया है। क्या बना दिया गया है? उपमान बना दिया गया है। ठीक, इसीलिए यहाँ पर क्या है? प्रतीप अलंकार है। कौन सा अलंकार? प्रतीप अलंकार है। जहां कारण के होने पर भी, ध्यान से सुनेंगे, जहां कारण के होने पर भी कार्य ना हो वहां पर कौन सा अलंकार होता है? विशेषोक्ति अलंकार होता है। हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था, जहां कारण के ना होने पर भी कार्य ना हो वहां पर विशेषोक्ति अलंकार होता है। ठीक है, मुझे लगता है चीजें आपकी समझ में आ रही होंगी। ठीक, तो इस प्रकार देखते हैं अगला प्रश्न, वही है प्रश्न रिपीटेड है, कोई बात नहीं, देख लेते हैं क्या है। उतरी नहाए जमुन जल, उतरी नहाए जमुन जल, जमुन जल, ठीक, जो शरीर सम श्याम, जो शरीर सम श्याम, इस उदाहरण में कौन सा अलंकार है? तो दोस्तों ऑप्शन सी प्रतीप अलंकार है। ठीक है, अगला प्रश्न है, ध्यान दे दोस्तों, क्या है प्रश्न? तरणी तनुजा नीर, तरणी तनुजा नीर सोहत श्याम शरीर सम, सोहत श्याम शरीर सम में कौन सा अलंकार है? पंक्ति क्या है फिर से सुने। तरणी तनुजा नीर, तरणी तनुजा नीर सोहत श्याम शरीर सम, इसमें कौन सा अलंकार है? तो ऑप्शन डी प्रतीप अलंकार है। कौन सा? प्रतीप अलंकार। ठीक है, ध्यान रखेंगे दोस्तों। देखते हैं प्रश्न की व्याख्या। प्रस्तुत पंक्ति में तरणी और तनुजा, तरणी और तनुजा जो है यमुना, यानी यमुना के जल को क्या बना दिया गया है? उपमेय बना दिया गया है। तरणी तनुजा मीन्स यमुना। ठीक, तो यमुना के जल को उपमेय बना दिया गया है तथा श्याम शरीर को, श्याम शरीर को उपमान बना दिया गया है। तो यहाँ ध्यान से देखें, तरणी तनुजा ये क्या है? उपमेय, और श्याम शरीर क्या है? उपमान। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो गया? प्रतीप अलंकार। ठीक, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है, ध्यान दें, पंक्ति है यहाँ पर भी गौर करेंगे। माँ के सूची उपकारों का, माँ के सूची उपकारों का जीवन में अंत नहीं है, जीवन में अंत नहीं है, निस्वार्थ साधना पथ पर, निस्वार्थ साधना पथ पर माँ जैसा संत नहीं है, माँ जैसा संत नहीं है। उपर्युक्त काव्य पंक्तियों में मुख्य रूप से कौन सा अलंकार लक्षित हो रहा है? तो ऑप्शन सी प्रतीप अलंकार, प्रतीप अलंकार लक्षित हो रहा है उपर्युक्त पंक्तियों में। क्या है पंक्ति? माँ के सूची उपकारों का जीवन में अंत नहीं है, निस्वार्थ साधना पथ पर माँ जैसा संत नहीं है। कितनी प्यारी पंक्तियां हैं दोस्तों, है ना। देखते हैं प्रश्न की व्याख्या। देखते हैं व्याख्या, गौर करें। प्रस्तुत काव्य पंक्तियों में प्रतीप अलंकार है। कौन सा? प्रतीप अलंकार है। ठीक, अभी हमने देखा उत्तर में भी प्रतीप अलंकार। उपमेय से उपमान की, उपमेय से उपमान की हीनता का जहां वर्णन होता है वहां प्रतीप अलंकार होता है। कौन सा? प्रतीप अलंकार होता है। देखो क्या कह रहे हैं, उपमेय से उपमान की हीनता का, हीनता का वर्णन होता है, यानी कि अभी तक जो हम पढ़ रहे थे उसमें उपमान महान चीज हुआ करती थी, प्रसिद्ध चीजें हुआ करती थी, जिससे हम तुलना करते थे उपमेय की। लेकिन अब क्या है कि जब हम उपमान को ही उपमेय बना दे रहे हैं तो इसका मतलब हम उपमेय को ज़्यादा बड़ा बता रहे हैं बजाय किसके, उपमान के। यानी कि उपमान क्या हो गया, हीन हो गया। तो उपमान की हीनता का पता चले, ठीक है, वहां पर प्रतीप अलंकार होता है। आगे देखें, इन पंक्तियों में उपमेय, इन पंक्तियों में उपमेय यानी माँ के सूची उपकारों का, ध्यान से सुने, उपमेय क्या है, माँ के सूची उपकारों का, ये क्या है, उपमेय। इससे उपमान यानी उपमान क्या हो गया, निस्वार्थ साधना, निस्वार्थ साधना की हीनता का वर्णन किया गया है। ठीक है, निस्वार्थ साधना यानी उपमान की हीनता का वर्णन किया गया है। ठीक है, तो ये बात आप याद रखेंगे, ध्यान देंगे दोस्तों। अगला अलंकार है अपनूति अलंकार। अपन अपनुति अपनूति अलंकार। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है कि इसमें उपमेय को निषेध कर दिया जाता है। किसको? उपमेय को निषेध कर दिया जाता है और उपमान, उपमान का क्या कर दिया जाता है, आरोप कर दिया जाता है। उपमान का क्या कर दिया जाता है, आरोप कर दिया जाता है, ध्यान रखें। और निषेध किसको कर देते हैं, उपमेय को। उपमेय को क्या कर देते हैं, निषेध। ठीक है, निषेध, ध्यान रखें। और उपमेय क्या होता है, प्रस्तुत होता है, तो प्रस्तुत की जगह हम क्या कर देते हैं, अप्रस्तुत, अप्रस्तुत का विधान कर देते हैं। ठीक है, यानी कि जो चीजें अप्रस्तुत हैं उनको हम रख देते हैं कहाँ पर, उपमेय की जगह। ठीक है, इसका तो उपमेय का तो निषेध ही हो जाता है, बात किसकी होने लगती है, उपमान की। ठीक, देखते हैं अपनुति अलंकार क्या होता है। तो ध्यान देंगे दोस्तों पंक्तियों पर, क्या है पंक्तियां, गौर करें। मैं जो कह रघुवीर कृपाल, ध्यान से सुने, मैं जो कह रघुवीर कृपाला, बंधु ना होई मोर यह काला। मैं जो कह रघुवीर कृपाला, बंधु ना होई मोर यह काला। तो इस उद्धरण में कौन सा अलंकार है? इस उद्धरण में अलंकार है दोस्तों ऑप्शन डी, ऑप्शन डी अपनुहूति अलंकार। अपनुहूति अलंकार क्या है पंक्ति? मैं जो कह रघुवीर कृपाला, बंधु ना होई मोर यह काला। ठीक है, तो देखते हैं प्रश्न की व्याख्या क्या है। ऑप्शन इसका सही ऑप्शन डी अपनुहूति अलंकार कैसे है देखते हैं। ध्यान देंगे दोस्तों व्याख्या पर। क्या है व्याख्या?
जहां उपमेय का निषेध करके, उपमेय का निषेध करके उपमान का आरोप किया जाए, ठीक है, उपमेय क्या हो जाता है? निषेध हो जाता है। आरोप किसका हो जाता है? उपमान का। ठीक, अर्थात प्रस्तुत का निषेध करके जो हमारे सामने है उसका हम निषेध कर देते हैं और अप्रस्तुत की स्थापना कर देते हैं। ठीक, वहां पर कौन सा अलंकार होता है? अपनुहूति अलंकार। ठीक है, अपनुहूति अलंकार। तो अपनुहूति अलंकार, अपनुहूति शब्द का अर्थ होता है दोस्तों छिपाना, यानी निषेध करना, यानी गोपन करना, अस्वीकृत करना। ठीक, तो क्या क्या अर्थ है इसका? अपनुहूति निषेध करना, गोपन रखना, गोपन करना, छिपाना, अस्वीकृत करना। ठीक, तो प्रस्तुत पंक्तियों में अपनुहूति अलंकार है। यहाँ पर सुग्रीव ने, सुग्रीव ने बाली के बारे में, ये रामायण के पात्र हैं सुग्रीव और बाली। ठीक, तो सुग्रीव ने बाली के बारे में श्री राम से कहा है, क्या कहा है कि हे कृपालु राम, हे कृपालु राम, यह मेरा बंधु नहीं है, काल है। कौन है? यह मेरा बंधु नहीं है, काल है। ठीक है, यानी कि यहाँ पर उन्होंने छिपा ली बात, यह बात छिपा ली कि वह उनके भाई नहीं है। ठीक है, ये काल है जो कि हमारे सामने बनकर आया है, यानी कि एक तरह से राम के समर्थन में बात कही है। ठीक, तो इस प्रकार यहाँ पर क्या हो गया? यहाँ पर हो गया अपनुहूति अलंकार। ठीक, यहाँ पर देखो नहीं है शब्द आ रहा है, अर्थ जब हम पढ़ेंगे पंक्ति का तो नहीं का अर्थ निकलेगा। जहां पर भी ना या आ जैसे शब्द आ जाएं तो समझ लीजिए कि वह नेगेटिव वर्ड है। ठीक, तो अपनुहूति अलंकार में निषेध होगा किसी चीज का, किसी बात का। ठीक है, तो यहाँ पर जो सुग्रीव हैं वो बाली के बारे में श्री राम से कह रहे हैं कि हे कृपालु राम, यह मेरा बंधु नहीं है, कौन है? काल है। ठीक, तो ध्यान रखेंगे। अगला अलंकार है दोस्तों कौन सा? ध्यान दें, उदाहरण अलंकार। उदाहरण अलंकार। ठीक, उदाहरण को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? एग्जाम्पल। ठीक है, उदाहरण जब आप देते हैं तो जैसे वैसे शब्दों का इस्तेमाल करते हैं, जैसे शब्द। तो पंक्ति में आपको देखना है कि जैसे शब्द तो नहीं आ रहा या ज्यों शब्द तो नहीं आ रहा, ज्यों त्यों। ठीक है, जैसे, तो ये शब्द होते हैं दोस्तों, क्या बताते हैं? ये बताते हैं कि आप किसी चीज का उदाहरण दे रहे हैं। ठीक है, एग्जाम्पल दे रहे हैं। ठीक, देखते हैं क्या है पंक्ति, गौर करेंगे। प्रश्न देखें, बूंद आघात सहे गिरी कैसे, बूंद आघात सहे गिरी कैसे, खल के बचन संत सहे जैसे, खल के बचन संत सहे जैसे। तो पंक्ति में, प्रस्तुत पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो ऑप्शन बी उदाहरण अलंकार है। ठीक है, उदाहरण अलंकार है प्रस्तुत पंक्तियों में। ठीक है, तो दोस्तों सबसे बड़ी पहचान तो यही है कि इसमें जैसे तैसे शब्दों का प्रयोग होगा। ठीक है, ज्यों त्यों का प्रयोग होगा। ठीक है, मानो जानो, ठीक है, इस तरीके के कुछ शब्द आएंगे जहां से आपको पता पहचान बनेगी, पता चलेगा कि यहाँ पर उदाहरण दिया जा रहा है। ठीक है, तो बूंद अगात सह गिरी कैसे, खल के बचन संत सह जैसे, पंक्ति में उदाहरण अलंकार है। ठीक, देखते हैं प्रश्न की व्याख्या। ध्यान दें दोस्तों, जहां किसी बात के समर्थन में, जहां किसी बात के समर्थन में उदाहरण किसी वाचक शब्दों के साथ, उदाहरण किसी वाचक शब्दों के साथ दिया जाए तो वहां पर उदाहरण अलंकार होता है। यानी कहने का क्या अभिप्राय है कि जब हम कोई बात करते हैं, कोई कथन कहते हैं, तो जब कोई ऐसे वाचक शब्दों का इस्तेमाल करें, ठीक है, जिसके साथ हम उदाहरण दे सकें, तो वहां पर उदाहरण अलंकार होता है। प्रस्तुत पंक्ति में उदाहरण वाची शब्द क्या है? जैसे। जैसे शब्दों द्वारा पहली पंक्ति के अर्थ को और प्रभाव और ज़्यादा प्रभावशाली बनाया जा रहा है। तो जैसे शब्द का जो इस्तेमाल हुआ है पंक्ति में, उससे जो पहली पंक्ति हमने पढ़ी उसके अर्थ को और ज़्यादा प्रभावशाली बनाया जा रहा है, अतः यहाँ पर उदाहरण अलंकार है। क्या है? उदाहरण अलंकार। अगला अलंकार है दोस्तों स्मरण अलंकार। स्मरण अलंकार, ठीक है, तो स्मरण यानी याद करना, यानी जब किसी पंक्ति को आप पढ़ते हैं, सुनते हैं, ठीक है, तब आप अगर पहले से आपने कहीं वो सुनी हो, पढ़ी हो, देखी हो, उससे जोड़ लें, उसको याद कर लें, यानी किसी चीज़ को पढ़कर, देखकर या सुनकर, ठीक है, आपको कुछ याद आ जाए, ठीक है, तो वहाँ पर स्मरण अलंकार होता है। जैसे देखते हैं प्रश्न, गौर करें। सघन कुंज छाया सुखद, सघन कुंज छाया सुखद, शीतल मंद समीर, मन है जात अजौ वह, मन है जात अजौ वह, मन है जात अजौ वहीं, वा जमुना के तीर, वा जमुना के तीर, यानी कि जमुना यानी यमुना के किनारे पर बैठकर मन कुछ अलग ही हो जाता है। यानी कि एक बात को याद कर रहे हैं। पहली पंक्ति में क्या है? सघन कुंज छाया सुखद, शीतल मंद समीर, मन है जात अजो वहीं, वहाँ वाह जमुना के तीर। तो इस उद्धरण में कौन सा अलंकार है दोस्तों? इस उद्धरण में अलंकार है ऑप्शन बी स्मरण अलंकार। स्मरण अलंकार, ठीक है। देखो मन कहाँ पर अच्छा होता है, मन आपका कब अच्छा होता है? जब आप किसी चीज को याद कर रहे होते हैं, ठीक है। याद में भी जब आप किसी बात को, किसी व्यक्ति को उनकी अच्छी यादें याद कर रहे होते हैं, तब आपका मन अच्छा होता है, ना कि बुरी बातों को याद करके आपका मन अच्छा होता है, ठीक है। तो जहाँ पर किसी बात को स्मरण करके, किसी पंक्ति को पढ़ करके आपको कुछ अच्छी यादें याद आ जाएं, तो समझ लीजिए वहाँ क्या है, स्मरण अलंकार है।
ठीक है, तो स्मरण, स्मरण होगा तो मन शब्द जरूर होगा, मन शब्द जरूर होगा। ठीक है, क्योंकि मन ही तो स्मरण कर सकता है। ठीक है, तो इसीलिए देखते हैं व्याख्या। गौर करेंगे दोस्तों व्याख्या पर क्या है। जब किसी वस्तु को देखकर या उसके विषय में सुनकर, मानो आपने किसी चीज को देखा या किसी विषय के बारे में सुना, उसके सदृश पूर्व में देखी सुनी किसी वस्तु का स्मरण आना वर्णित होता है। यानी उसको देखकर आपने पहले उसी के जैसा ही कुछ और देखा पढ़ा सुना हो तो आपको उसकी याद आ जाए तो वहां पर क्या होता है, स्मरण अलंकार होता है। प्रस्तुत पंक्तियों में घने बगीचे की छाया, अब जो पंक्तियां हमने पढ़ी उसमें क्या है, एक बगीचा है, कैसा है, घना, उसकी छाया और शीतल धीरे धीरे जो हवा बह रही है, शीतल, एक तो बगीचा है, बगीचा कैसा है, घना, बगीचे में कैसी हवा बह रही है, शीतल यानी ठंडी हवा। ठीक है, तो और कैसे बह रही है, धीरे धीरे। ठीक, तो इसको देखकर जो नायिका है, बगीचे में बैठी जो नायिका है, उसको अपने पूर्व की जो पहले की जो बातें हैं वो याद आ जाती हैं। तो यहाँ पर कौन सा अलंकार हो गया, स्मरण अलंकार। ठीक है, याद रखेंगे। अगला अलंकार है दोस्तों, ध्यान दें, क्या है, तदगुण अलंकार। तदगुण अलंकार, ठीक है, यानी कि उसके जैसा, तद मीन्स शायद उसके जैसा अर्थ होता है, ऐसा कुछ आप ये याद रखें। तदगुण, गुण शब्द से आप ध्यान रखेंगे कि जहां स्वयं के गुण को त्याग दिया जाए, स्वयं के गुण त्याग दिए जाएं और दूसरे के गुण अपना लिए जाएं, दूसरे के गुण अपना लिए जाएं, वहां पर क्या होता है, तदगुण अलंकार होता है। इतनी बात आप याद रखें। देखते हैं प्रश्न, गौर करेंगे दोस्तों। अधर धरत, अधर मीन्स होंठ, ठीक है, धरत हरि के परत, अधर धरत हरि के परत, ओठ दीठी, ओठ दीठी पट ज्योति, ओठ दीती दीठी पट ज्योति, हरित बांस की बांसुरी, इंद्रधनुष रंग होती। ठीक है, फिर से सुन ले एक बार पंक्ति को, अच्छी पंक्ति है। क्या है, अधर धरत हरि के परत, ओठ दीठी पट पट ज्योति, हरित बांस की बांसुरी, इंद्रधनुष रंग होती। ठीक है, तो उपर्युक्त दोहे में कौन सा अलंकार है, तो ऑप्शन डी तदगुण अलंकार है। तदगुण अलंकार है प्रस्तुत पंक्तियों में। ठीक है, देखते हैं प्रश्न की व्याख्या। गौर करेंगे दोस्तों व्याख्या पर, ध्यान दें। प्रस्तुत दोहे में तदगुण अलंकार है। कौन सा तदगुण अलंकार है? इन दोहों में श्री कृष्ण का वर्णन करते हुए कहा गया है, क्या कहा गया है? उनके होठों पर रखी बांसुरी, उनके होठों पर, किसके? श्री कृष्ण के होठों पर रखी बांसुरी, ओठ, दृष्टि, पट की ज्योति पड़ने के कारण अपने असली रंग को छोड़कर इंद्रधनुष के रंग को ग्रहण कर लेती है। यानी कि उनके होठों पर जो बांसुरी रखी है, ठीक है, वो क्या कैसी हो जाती है, वो अपने असली रंग को छोड़कर इंद्रधनुष के रंग, रंग ग्रहण कर लेती है। जब कोई वस्तु, अब ध्यान से सुने, जब कोई वस्तु स्वयं के गुण को त्याग कर, जब कोई वस्तु स्वयं के गुण को त्याग कर अपने समीप की किसी, यानी अपने नज़दीक की किसी अन्य वस्तु को ग्रहण कर लेती है, अपने समीप की किसी अन्य वस्तु को ग्रहण कर लेती है, तब वहाँ क्या होता है, तदगुण अलंकार होता है। कौन सा अलंकार? तदगुण अलंकार होता है। ठीक है, तदगुण अलंकार। ठीक है, ध्यान रखेंगे दोस्तों, इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों हमारा अलंकार विषय यहीं समाप्त होता है। Thanks for watching. अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे अगले वीडियोस के नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों।